कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर, तबादले के नियम में संशोधन, पाँच विकल्पों का कर सकेंगे चुनाव, तीस तक पूरी होगी प्रक्रिया।
कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर, तबादले के नियम में संशोधन, पाँच विकल्पों का कर सकेंगे चुनाव, तीस तक पूरी होगी प्रक्रिया, मिलेगा लाभ। कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है, उन्हें तबादले का लाभ दिया जाएगा। इसके लिए प्रस्ताव को संशोधित किया गया है। वहीं पाँच विकल्प तैयार किए गए हैं। इन पाँच विकल्प में से चुनाव करना अनिवार्य होगा। 30 जून तक तबादले की प्रक्रिया को पूरा करना होगा।
कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है, उन्हें तबादले का लाभ मिलेगा। इसके लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। ट्रांसफ़र के लिए नए नियम तय किए गए हैं, जिसमें पाँच विकल्प चुनने के अवसर प्रदान किए गए हैं। वरीयता में अधिकतम पाँच विकल्प उत्तर प्रदेश में शिक्षकों के तबादले की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है।
महानिदेशक स्कूल शिक्षा विजय किरण आनंद ने राजकीय माध्यमिक विद्यालय में ऑनलाइन तबादले के लिए शासन को संशोधित प्रस्ताव भेजा है। सात श्रेणियों में विद्यालय को बांटकर तबादले मानक तय किए गए हैं। तबादले के नियम को वरीयता में अधिकतम पाँच विकल्प ले सकेंगे। वहीं 30 जून तक तबादले की प्रक्रिया को पूरा करना अनिवार्य होगा। नियम के तहत लखनऊ, गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर के विद्यालय के अभ्यर्थी अन्य ज़िले में तबादले के लिए आवेदन कर सकते हैं, लेकिन अन्य ज़िले के अभ्यर्थी इनके लिए आवेदन नहीं कर सकेंगे।
नियमों को किया गया संशोधित इतना ही नहीं, प्रस्ताव के तहत वर्तमान राजकीय माध्यमिक विद्यालय में कार्यरत और नियुक्त प्रधानाचार्य, प्रधानाध्यापकों, उप प्रधानाचार्य, प्रवक्ता, सहायक अध्यापक के मौजूदा सत्र में आवेदन किए जाएँगे। प्रस्ताव में जिन नियमों को संशोधित किया गया, उसमें एक ही पद पर एक से अधिक आवेदक का गुणांक समान होने पर अधिकतम आयु वाले आवेदक को वरीयता दी जाएगी। इसके अलावा किसी भी विद्यालय में 10 प्रतिशत से अधिक आवेदन पत्र नहीं भेजे जाएँगे। यदि आवेदन एक से अधिक है तो अपनी संवर्ग में वरिष्ठ आवेदक का आवेदन अग्रसारित किया जाएगा। साथ ही गंभीर बीमारी से पीड़ित होने पति पत्नी है बच्चे में से किसी एक के दिव्यांग होने पर 50 गुणांक दिए जाएँगे। 31 जून तक प्रक्रिया को पूरा करना अनिवार्य। वही नियम के तहत जिलावार, विद्यालयवार और विषयवार ऑनलाइन उपलब्ध रिक्त पद का विवरण वेबसाइट पर प्रदर्शित किया जाएगा।
उम्मीदवार ज़िले के विद्यालय में आवेदन कर सकेंगे। प्रस्ताव के अनुसार 31 मार्च 2020 के बाद नियुक्त होने वाले शिक्षक व प्रधानाचार्य स्थानांतरण के लिए आवेदन नहीं कर सकेंगे। वहीं राजकीय बालिका इंटर कॉलेज और राजकीय बालिका हाई स्कूल के लिए केवल महिला संवर्ग की अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकती है। आवेदक वरीयता क्रम में अधिकतम पाँच विकल्प का चयन कर सकते हैं। वहीं 31 जून तक प्रक्रिया को पूरा करना अनिवार्य होगा। इसका लाभ लाखों शिक्षकों को मिलेगा।